शुभ्रांश जी, इस तस्वीर पर आपकी टिप्पणी, ये जो करीम लाला के साथ इंदिरा गांधी दिख रही हैं, संजय राउत ने तो बात वापस ले ली, लेकिन ये तस्वीर सामने आई है, इस पर क्या कहेंगे आप?
हम्म। कौन सी? आप आप बिल्कुल। हाँ बिल्कुल। देखिए, बिल्कुल। ऐसा है मैडम कि इस तरह की ना बहुत सारी तस्वीरें, ऐसा है कि जब कोई भी राजनीतिक व्यक्ति, अभी इस बात को sambit Patra बेहतर रिप्लाई कर पाएंगे, जब आप सामाजिक जीवन में होते हैं ना तो बहुत सारे लोगों के साथ आपकी मुलाकातें होती हैं। हमने बहुत सारे मल्टीपल फोटोग्राफ देखे हैं मोदी जी की, बहुत सारे मल्टीपल फोटोग्राफ देखे अमित शाह की, बहुत सारे मल्टीपल फोटोग्राफ मैंने sambit Patra जी के भी देखे हैं। हर राजनीतिक व्यक्ति अपनी जिंदगी में सामाजिक होता है।
ठीक है,
और रही बात अगर इस, इस पर्टिकुलर फोटो की आप बात कर रही हैं तो मैं थोड़ा और कनेक्ट कर देता हूं। भारतीय जनता पार्टी के दो दिवंगत बड़े नेता प्रमोद महाजन से लेकर गोपीनाथ मुंडे तक का इतिहास के पन्नों को खंगालेंगे, संबंध लोगों के अपने व्यक्तिगत होते हैं, उन फोटोग्राफ और फ्रेम पे हमें नहीं जाना चाहिए।
ठीक है। नहीं नहीं, अंडरवर्ल्ड डॉन से व्यक्तिगत संबंध नहीं हो सकते हैं।
मेरा एक ही बात कहना था कि हम 2020 के दौर में भारतीय
बिल्कुल नहीं, मैं मैं
सोच समझ के
जनता
इस पे जवाब
बोलिए
पार्टी जहां,
देना चाहूंगा,
शुभ्रांश राय, सोच समझ के बोलिए सर, अंडरवर्ल्ड डॉन के साथ व्यक्तिगत रिश्ते नहीं हो सकते हैं, ये देश नहीं स्वीकारेगा।
अरे सुन तो लीजिए, अरे मैडम सुन तो लीजिए, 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 बिल्कुल, अरे मैडम सुन तो नहीं, एक मिनट सुनिए, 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 सुनिए जी नहीं, आप गलत बात कर रहे हैं।
एक सेकेंड, कोई भी सामान्य व्यक्ति प्रधानमंत्री के साथ खड़ा होकर इस तरह से बात नहीं कर सकता है। कोई फोटो नहीं ली जा रही है, बातचीत हो रही है, इसलिए आपसे सवाल पूछ रहे हैं सर।
मैंने आपको फिर से एक लाइन कोट करके क्या कहा
एक तो आप चीखिए मत इतना, आप खुद कह रहे हैं सबके अलग अलग लोगों से व्यक्तिगत रिश्ते होते हैं, उसको मत लिंक कीजिए।
अंजना जी, आपने मेरी लाइन को फिर, अरे मैडम सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए, आप, आप व्यक्तिगत जीवन में हैं, सुनिए, आपके साथ बहुत सारे लोगों ने फोटो ले रखा है, उसको हम कैसे कोट करें?
बहुत सारे लोगों में और एक अंडरवर्ल्ड डॉन जो उस वक्त था, ये 1973 की तस्वीर है।
नरेंद्र मोदी जी ने बहुत सारे लोगों के साथ अपने फोटो ले रखा है, हम उसे कैसे कोट करें? मैंने आपको एक बात फिर से कहा, नहीं नहीं, देखिए देखिए देखिए, हाँ
मिस्टर राय, मिस्टर राय प्लीज सर, देखिए इस तरह से चिल्लाना चीखना तो कोई भी कर सकता है, लेकिन बुद्धि से बोलना बहुत बड़ी बात होती है।
सुन तो अरे
1973 की तस्वीर है, उस समय 1973 में करीम लाला क्या था ये सभी को पता है। ऐसे में इस शख्स के साथ मिलते हुए बात करती हुई तस्वीर है, इसलिए सवाल पूछे जा रहे हैं। इसको कोई भी किसी के साथ सेल्फी खिंचवा लेने से मत जोड़ दीजिए, समझिए बात की गंभीरता को और फिर उसका जवाब दीजिए। लेकिन डॉक्टर sambit Patra, उनका कहना है, और ये फैक्ट हमें, ये फैक्ट, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये फैक्ट हमें, ए, ये फैक्ट हमें बताएंगे बलजीत परमार।
मिसेज मिसेज कश्यप, मिसेज कश्यप, मिसेज कश्यप, एक बात आप थोड़ा ध्यान से सुनिए, आपका ये फोटोग्राफ तिहत्तर का है या पचहत्तर का है मैं नहीं जानता, मैं इतना जानता हूं कि मेरे फोन में ऐसे बहुत सारे फोटोग्राफ्स हैं जिसमें भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का मल्टीपल लोगों के साथ फोटोग्राफ्स है।
नहीं जानते तो जानिए ना, तैयारी करके आइए ना डिबेट में, तैयारी करके आइए ना सर।
मैं
आपसे ज्यादा
जब आप
इस पे दस
तैयारी तो
व्यवहारिक जीवन में
सेकंड का जवाब देना चाहूंगा,
आपसे ज्यादा तैयारी तो हम लोगों ने की है, इसीलिए हम बता रहे हैं
होते हैं, ठीक है, और जब आप व्यवहारिक जीवन में होते हैं
मैं इस पे
1973 की
तो इस
जवाब दस सेकंड की
फोटो है।
तरह के होंगे फोटो।
जवाब देना चाहूंगा।
और जब हरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय है वो तीसरे शख्स जो दिख रहे हैं, क्या है इसका बैकग्राउंड, ये बलजीत परमार हमें बताएंगे।
जी आ, थोड़ा आप एक काम करिए, करीम लाला का उन्नीस सौ पैंसठ बताइए।
तो तैयारी कीजिए ना सर, आप क्या कर रहे हैं? डॉक्टर पात्रा जल्दी से आप अपनी बात बोलिए, फिर हम बलजीत परमार के पास चलेंगे जो आपको बताएंगे कब की तस्वीर है, कहां की तस्वीर है।
आ, मैं, मैं मुझे दस सेक,
बोलिए डॉक्टर पात्रा।
देखिए, ये तो ये बलजीत जी कहेंगे, जहां तक मैं जानता हूं इस तस्वीर के बारे में, कि एक अवार्ड सेरेमनी, राष्ट्रपति भवन की एक अवार्ड सेरेमनी की है शायद।
जी।
मगर देखिए, जो मेरे भाई सुब्रान जी कह रहे थे कि ये कैमरे में फोटो तो किसी की भी हो सकती है। देखिए, तिहत्तर में जब हम लोगों में से बहुत लोगों की जन्म भी नहीं हुई थी, उस समय ये मोबाइल फोन्स नहीं थे, उस समय ये सेल्फी का युग नहीं था, उस समय बहुत ही सोच समझ के एक रील की फोटो खींचती थी। और ये प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा जी। इंदिरा जी कोई साधारण महिला नहीं थी। और जो ये, ये जो डॉन है, ये डॉन था, अंडरवर्ल्ड का गुर्गा था, जो ड्रग स्मगलिंग इत्यादि में लिप्त था। इंटेलिजेंस इंदिरा जी के पास थी, तो स्वाभाविक रूप से इंदिरा जी जानती थी वो किससे बात कर रही हैं, और उनको न्योता देना कि आप मेरे घर पे जब भी दिल्ली आए मिल के जाएं, और खुद संजय राउत जी का कहना कि मिल, मिलने जाती थी इंदिरा जी, ये कोई छोटी बात नहीं। अगर मेरा फोटो, अंजना जी आपकी तस्वीर या किसी और की तस्वीर Dawood Ibrahim के साथ आ जाएगी तो हम तो देश में कुछ भी नहीं है, हम सिर्फ एक प्रवक्ता एंकर हैं, मगर हमें लोग नहीं छोड़ेंगे। मगर जब प्रधानमंत्री की फोटो Dawood Ibrahim के साथ आएगी तो सोचिए, ये तो ये एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, इसमें ये सवाल उठेंगे।
ठीक है,
और एक छोटी सी बात कह के अंत कर रहा हूं, फिर परमार जी बताएंगे कि हकीकत क्या है। देखिए, याद करिए 2010 के बाद एक बहुत बड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था नीरज कुमार, नीरज कुमार जो दिल्ली के सीपी रहे थे, ठीक उसी समय राम जेठमलानी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था। दोनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि Dawood Ibrahim मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट के बाद सरेंडर करना चाहता था, और दोनों ने कहा, नीरज कुमार जी ने भी और राम जेठमलानी ने, कि यूपीए की सरकार ने मना कर दिया सीबीआई के माध्यम से कि Dawood Ibrahim को सरेंडर करने मत दीजिए।
ठीक है, ठीक है।
Dawood Ibrahim का केवल एक ही ऑब्जेक्शन था कि मुझे मुंबई के आर्थर जेल में नहीं रखा जाए, उसके बावजूद क्यों, मतलब करीम लाला भी, Dawood Ibrahim भी, सबको प्रश्रय देने का काम।